Mookuthi Amman एक तमिल fantasy comedy फिल्म है जिसमें Nayanthara देवी mukti Amman की भूमिका में है और rj Balaji समाचार एंकर Engels Ramasamy की भूमिका में है। यह फिल्म नकली बाबाओं की घटना और जनता पर उनके प्रभाव पर एक प्रफुल्लित करने वाला और व्यंग्यपूर्ण चित्रण है। लेकिन एक देवी एक गरीब और संघर्षरत परिवार को धोखाधड़ी का पर्दाफाश करने और उनके गांव को बचाने में कैसे मदद करती है, आइए इस video में जानें और यह भी जानें कि क्या आपको इस फिल्म को देखने के लिए गांजा पीना पड़ेगा या नहीं। नमस्ते, स्प्लेस में आपका स्वागत है, जहां मैं फिल्मों के बारे में समझाता हूं और उन पर अपने विचार साझा करता हूं। इस video में मैं rj Balaji और एनजे सरवनन द्वारा निर्देशित 2020 की फिल्म Mookuthi Amman के कथानक, संदेश और अपने विचारों को समझाने जा रहा हूं। फिल्म की शुरुआत एंगेल्स द्वारा अपनी जीवन कहानी बताने से होती है और वह कैसे एक समाचार एंकर बने। उन्होंने खुलासा किया कि जब वह छोटे थे तो उनके पिता ने उन्हें और उनके परिवार को छोड़ दिया था और उनकी मां को उन्हें और उनकी तीन बहनों को पालने के लिए कड़ी मेहनत करनी पड़ी थी। उन्होंने यह भी खुलासा किया कि उनकी खराब पारिवारिक पृष्ठभूमि और उनके नाम, जो दो प्रसिद्ध समाज सुधारकों कार्ल मार्क्स और रामासामी पेरियार का संयोजन है, के कारण कई लड़कियों ने उन्हें अस्वीकार कर दिया है। उनका कहना है कि वह Bhagavathi Baba के घोटालों को उजागर करने की कोशिश कर रहे हैं, जिनके पास बहुत सारे अनुयायी हैं और उनका राजनीतिक और वित्तीय दबदबा भी काफी है। एंगेल्स का कहना है कि वह पिछले छह साल से बाबा के खिलाफ सबूत इकट्ठा कर रहे हैं, लेकिन अपने बॉस के दबाव और बाबा के गुर्गों की धमकियों के कारण इसे अपने चैनल पर प्रसारित नहीं कर पाए हैं। एंगेल्स और उनके परिवार ने अपने पारिवारिक देवता Mookuthi Amman से मिलने का फैसला किया, जिनके बारे में माना जाता है कि वे अपने भक्तों की इच्छाएं पूरी करते हैं। वे नागरकोइल के पास एक पहाड़ी इलाके वेल्लीमलाई में उनके मंदिर में जाते हैं, जहां उन्हें मंदिर जीर्ण शीर्ण अवस्था में मिलता है। वे मंदिर की सफाई करते हैं और परंपरा के अनुसार रात को वहीं रुकते हैं। एंगेल्स आधी रात में जागते हैं और Mookuthi Amman को मानव रूप में देखते हैं, जिसका किरदार Nayanthara ने निभाया है। वह हैरान और डरा हुआ है, लेकिन जल्द ही उसे एहसास होता है कि वह असली देवी है और केवल वह ही उसे देख सकता है। Mookuthi Amman ने उसे बताया कि उसने उसे अपने भगवान संतान के रूप में चुना है और वह अपने मंदिर को लोकप्रिय बनाने के बदले में उसकी और उसके परिवार की मदद करेगी। एंगेल्स सहमत हो गए और वे दोनों बस से नागरकोइल वापस चले गए। Mookuthi Amman ने एंगेल्स और उसके परिवार पर अपना जादू चलाना शुरू कर दिया। वह एंगेल्स के बॉस से उसे पदोन्नति और वेतन वृद्धि दिलवाती है। वह एंगेल्स के दादाजी को लॉटरी जीतने और एक नया घर खरीदने के लिए प्रेरित करती है।
वह एंगेल्स की बहनों को अच्छी नौकरी और शादी के प्रस्ताव दिलवाती है। वह एंगेल्स को अपने शो में Bhagavathi Baba का साक्षात्कार करने और उनके दावों और कार्यों पर चुनौती देने का मौका भी देती है। एंगेल्स खुश और आभारी है, लेकिन वह अपने परिवार से झूठ बोलने और अम्मान की शक्तियों को अपने फायदे के लिए इस्तेमाल करने के लिए दोषी भी महसूस करता है। वह अम्मान से पूछता है कि वह उसकी मदद क्यों कर रही है और वह उसे बताती है कि उसके पास उसके लिए एक बड़ी योजना है। Mookuthi Amman ने खुलासा किया कि वह चाहती है कि एंगेल्स Bhagavathi Baba को बेनकाब करें और उनकी पंचवनम परियोजना को रोक दें, जो उनके मंदिर के आसपास के गांवों और पर्यावरण को नष्ट कर देगा। वह उसे बताती है कि बाबा एक धोखेबाज है जो लोगों की आस्था और पैसे का शोषण करता है और वह जमीन पर कब्जा करने, नशीली दवाओं की तस्करी और मानव तस्करी जैसी अवैध गतिविधियों में भी शामिल है। वह कहती है कि वह अपने नाम और छवि का दुरुपयोग करने के लिए बाबा से नाराज है और वह उसे सबक सिखाना चाहती है। वह यह भी कहती हैं कि जिस तरह से लोगों ने उन्हें और उनके मंदिर को भुला दिया है, उससे वह नाखुश हैं और वह अपनी महिमा और लोकप्रियता को बहाल करना चाहती है। वह कहती है कि उसने एंगेल्स को अपने साधन के रूप में चुना है क्योंकि वह ईमानदार, बहादुर और उसके प्रति वफादार है। एंगेल्स अम्मान की मदद करने के लिए सहमत हो जाते हैं और वे बाबा को बेनकाब करने की योजना तैयार करते हैं। एंगेल्स ने अपने परिवार को बताया कि वह Mookuthi Amman से मिले हैं और वह एक अतिथि के रूप में उनके साथ रह रही हैं। वह अम्मान को अपने परिवार से मिलवाता है, जो उसे देखकर आश्चर्यचकित और प्रसन्न होते हैं। वे उसका प्यार और सम्मान के साथ स्वागत करते हैं और उसे अपने में से एक मानते हैं। अम्मान एंगेल्स के परिवार, विशेषकर उनकी मां और बहनों के साथ बंधी हुई हैं और उन्हें विभिन्न मुद्दों पर सलाह और मार्गदर्शन देती है। वह उनके सपनों और इच्छाओं को पूरा करने में भी मदद करती है, जैसे कि तिरुपति जाना, कार खरीदना और शादी करना। एंगेल्स और अम्मान ने बाबा को बेनकाब करने की अपनी योजना को क्रियान्वित करना शुरू कर दिया। एंगेल्स की मां और बहनें बाबा के अनुयायियों के रूप में उनके समूह में घुसपैठ करती हैं और गुप्त रूप से उनके कुकर्मों और घोटालों को रिकॉर्ड करती हैं। एंगेल्स एक लोकप्रिय चैनल स्टार विजय में कार्यरत हो जाता है और बाबा के साथ एक दैनिक शो की मेजबानी करता है, जहां वह उनसे सवाल पूछता है और उनके दावों और कार्यों पर उन्हें चुनौती देता है। एंगेल्स अपनी बुद्धि और हास्य का उपयोग बाबा की अज्ञानता और कट्टरता को उजागर करने और उन्हें मूर्ख और हास्यास्पद दिखाने के लिए करते हैं। वह बाबा के अपराधों और भ्रष्टाचार को उजागर करने और अधिकारियों और जनता को सचेत करने के लिए अपने परिवार द्वारा एकत्र किए गए सबूतों का भी उपयोग करता है। बाबा एंगेल्स से क्रोधित और निराश हो जाते हैं और विभिन्न तरीकों से उन्हें रोकने की कोशिश करते हैं।
वह एंगेल्स और उसके परिवार पर हमला करने के लिए अपने गुर्गे भेजता है, लेकिन वे असफल हो जाते हैं। वह एंगेल्स के बॉस और चैनल मालिकों को रिश्वत देने की कोशिश करता है, लेकिन वे इनकार कर देते हैं। वह एंगेल्स के पिता, जो उसके अनुयायियों में से एक है, का ब्रेन वॉश करने की कोशिश करता है और उसे एंगेल्स के खिलाफ कर देता है, लेकिन वह असफल हो जाता है। वह एंगेल्स और उनके शो को बदनाम करने के लिए अपने राजनीतिक और धार्मिक प्रभाव का उपयोग करने की कोशिश करता है, लेकिन वह असफल हो जाता है। अंततः वह एंगेल्स को पंचवनम के शिलान्यास समारोह में आमने सामने की चुनौती देता है, जहां वह उससे तीन प्रश्न पूछेगा और यदि वह उनका सही उत्तर देता है तो वह परियोजना रद्द कर देगा। एंगेल्स चुनौती स्वीकार करता है और अपने परिवार और अम्मान के साथ समारोह में जाता है। वहां बाबा ने खुलासा किया कि वह एंगेल्स की योजना और उसके परिवार की भागीदारी के बारे में जानते हैं और उन्होंने उन चमत्कारों का मंचन किया है जिसने Mookuthi Amman के मंदिर को प्रसिद्ध बना दिया है। वह एंगेल्स पर धोखेबाज और झूठा होने का आरोप लगाता है और लोगों को अपने खिलाफ करने की कोशिश करता है। फिर वह उससे तीन प्रश्न पूछता है, जो हैं, जीवन का क्या अर्थ है? ब्रह्मांड की उत्पत्ति क्या है? प्रयोजन क्या है? मानव अस्तित्व का उद्देश्य क्या है? एंगेल्स स्तब्ध और अवाक हैं, क्योंकि उन्हें इन सवालों के जवाब नहीं पता है। वह मदद के लिए अम्मान की ओर देखता है, लेकिन वह उससे कहती है कि उसे खुद ही उन्हें जवाब देना होगा। वह कहती हैं कि ये ऐसे सवाल हैं जिनका पता हर इंसान को खुद लगाना होगा और इसका कोई एक सही जवाब नहीं है। वह कहती है कि वह केवल उसका मार्गदर्शन कर सकती है, लेकिन उसे उत्तर नहीं दे सकती। वह उससे अपने दिल और अंतर्ज्ञान पर भरोसा करने और सच बोलने के लिए कहती है। एंगेल्स साहस जुटाता है और सवालों का जवाब देना शुरू करता है। उनका कहना है कि जीवन का अर्थ प्यार करना और प्यार पाना, सीखना और बढ़ना, मदद करना और सेवा करना और आनंद लेना और सराहना करना है। उनका कहना है कि ब्रह्मांड की उत्पत्ति एक रहस्य है जिसे विज्ञान और धर्म सुलझाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन उनका मानना है कि एक उच्च शक्ति है जिसने सब कुछ और सभी को बनाया है। उनका कहना है कि मानव अस्तित्व का उद्देश्य अपने सच्चे स्व और अपने वास्तविक उद्देश्य को खोजना और अपनी क्षमता और नियति को पूरा करना है। एंगेल्स के उत्तर लोगों को प्रभावित करते हैं और प्रेरित करते हैं, जो उनके लिए तालियां बजाते हैं और उनकी जय जयकार करते हैं। बाबा हैरान और क्रोधित हो जाते हैं और एंगेल्स पर हमला करने की कोशिश करते हैं, लेकिन अम्मान हस्तक्षेप करती है और उन्हें रोक देती है।
वह अपना असली रूप और पहचान सबके सामने प्रकट करती है और बाबा को धोखेबाज और अपराधी के रूप में उजागर करती है। वह कहती है कि वह लोगों को बाबा की बुरी योजनाओं से बचाने और उन्हें उनकी सच्ची आस्था और मूल्यों की याद दिलाने आई है। वह कहती हैं कि वह अकेली देवी नहीं है, बल्कि विभिन्न रूपों और नामों में कई देवी देवता हैं और वे सभी एक दूसरे का सम्मान करते हैं और प्यार करते हैं। वह कहती हैं कि वह नहीं चाहती कि लोग उनकी अंधभक्ति करें, बल्कि उनकी शिक्षाओं और उदाहरणों का अनुसरण करें। उनका कहना है कि वह चाहती हैं कि लोग भय और अज्ञानता से मुक्त हों और खुश और शांतिपूर्ण रहें। अम्मान फिर एक चमत्कार करती है और मंदिर और उन गांवों को पुनर्स्थापित करती है जिन्हें बाबा ने नष्ट कर दिया था। वह एंगेल्स और उसके परिवार को भी आशीर्वाद देती है और उनकी इच्छाएं पूरी करती है। वह एंगेल्स से कहती है कि उसने बहुत अच्छा काम किया है और उसने उसे गौरवान्वित किया है। वह उससे कहती है कि वह उसका पसंदीदा भगवान संतान है और वह हमेशा उसके साथ रहेगी। फिर वह सभी से विदा लेती है और गायब हो जाती है। Mookuthi Amman एक ऐसी फिल्म है जो अपनी comedy, fantasy और सामाजिक संदेश से दर्शकों का मनोरंजन और ज्ञानवर्धन करती है। फिल्म में दिखाया गया है कि कैसे एक देवी एक गरीब और संघर्षरत परिवार को एक नकली बाबा का पर्दाफाश करने और उनके गांव को बचाने में मदद करती है। फिल्म यह भी दिखाती है कि कैसे एक देवी लोगों को जीवन के सही अर्थ और उद्देश्य और देवत्व की वास्तविक प्रकृति और विविधता के बारे में सिखाती है। यह फिल्म देवी Mookuthi Amman और उन महिलाओं को श्रद्धांजलि है जो उनकी शक्ति और अनुग्रह का प्रतीक हैं। यह फिल्म विश्वास, प्रेम और न्याय का उत्सव है। कुल मिलाकर Mookuthi Amman एक ऐसी फिल्म है जिसमें मनोरंजन और ज्ञान के क्षण हैं, लेकिन खामियां और खामियां भी हैं। यह फिल्म Nayanthara और rj Balaji के प्रशंसकों और अम्मान शैली की फिल्मों का आनंद लेने वालों के लिए एक अच्छी फिल्म है। यह फिल्म उत्कृष्ट कृति तो नहीं है, लेकिन विनाशकारी भी नहीं है। यह एक मध्यम आकर्षक और मनोरंजक फिल्म है जो कसी हुई पटकथा और निर्देशन के साथ और बेहतर हो सकती थी। इस फिल्म को देखने के लिए आपको गांजा पीने की जरूरत नहीं है। मैं इसे 10 में से 6.5 अंक दूंगा। आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। यदि आपको यह वीडियो पसंद आया तो कृपया इसे लाइक करें और अधिक फिल्म समीक्षाओं और विश्लेषण के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही Mookuthi Amman पर अपने विचार हमें नीचे कमेंट सेक्शन में बताएं। क्या आप मूवी देख चुके हैं? क्या आपको यह पसंद आया? आपका पसंदीदा दृश्य या संवाद कौन सा था? अपने विचार हमारे साथ शेयर करें और चर्चा में शामिल हों। देखने के लिए धन्यवाद और अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ बने रहें।